अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। कल के वीडियो लेक्चर में हमने चैप्टर फर्स्ट के दो टॉपिक्स पढ़े थे। आज हमारा जो तीसरा टॉपिक है वो है GERMINATION_OF_SEEDS। पहले हम देखते हैं जर्मिनेशन क्या होता है। Germination the change of seed into seedling, यानी कि जब छोटा सा जो सीड होता है और जब हम उसको ज़मीन के अंदर बोते हैं तो उसमें एक छोटा सा प्लांट उगता है, उसी को हम जर्मिनेशन बोलते हैं। सीड की जर्मिनेशन के लिए तीन चीज़ें जो है वो बहुत ही ज़रूरी है। इसमें से पहला जो है वो है वाटर यानी कि पानी, और दूसरा है एयर यानी कि हवा, और तीसरा है वार्मथ यानी कि थोड़ी सी गर्मी। ये तीन चीज़ें जब होंगी तभी जो सीड है वो जर्मिनेट कर पाता है। जर्मिनेशन के दौरान सीड जो है वो पहले ज़मीन से पानी को एब्जॉर्ब करता है और फिर उसके बाद जो सेल्स होती है उनमें जो एम्ब्रियो होता है वो डिवाइड होने लगता है, यानी कि वो टूटने लगता है और इस तरीके से ये जो सीड है उसका साइज़ इंक्रीज़ हो जाता है। और जब इसका साइज़ इंक्रीज़ हो जाता है तो वो धीरे धीरे से फट जाता है, यानी कि ब्रेक हो जाता है। उसके बाद पहली चीज़ जो इस सीड में से उगती है वो है रूट या रेडिकल। आप अपनी पिक पे देख सकते हैं ऊपर जो सेकंड सीड है उसमें से रेडिकल निकल आया है या रूट निकल आया है और वो नीचे की तरफ जा रहा है। उसके बाद इसमें से प्लूमूल यानी कि शूट निकलता है, फिर इसी शूट से स्टम और लीव्स निकलते हैं और ये जो प्लूमूल है ये ऊपर की तरफ चढ़ता है। के बाद ये जो सीड है इसमें धीरे धीरे से एक प्लांट उगने लगता है और इसके जो अंदर कॉटिलिडॉन्स होते हैं वो सूख जाते हैं और ये जो प्लांट है वो फिर एक एडल्ट प्लांट में कन्वर्ट हो जाता है। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है डिस्पर्सल ऑफ सीड्स। डिस्पर्सल का मतलब होता है स्कैटर होना यानी कि फैलना। इस प्रोसेस में जो सीड होता है वो अपने मदर प्लांट से दूर जाके किसी और जगह पे स्कैटर होता है और वहीं पे वो जाके उसका नया प्लांट फिर उगता है। सीड्स की डिस्पर्सल या स्कैटरिंग जो है वो चार तरीकों से, मेनली चार तरीकों से होती है। पहला तरीका है बाय विंड, दूसरा है बाय वाटर, तीसरा है by man, animals and birds, और जो लास्ट वाला है वो है बाय एक्सप्लोजन। ये चारों तरीके जो है हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे। अब पहला जो तरीका है वो है विंड डिस्पर्सल या डिस्पर्सल बाय विंड। आपने देखा होगा कि कुछ प्लांट्स जो होते हैं उनके सीड्स बहुत ही हल्के होते हैं, वो हेयर जैसे होते हैं और जब हवा चलने लगती है तो वो उन सीड्स को अपने साथ उड़ा के दूसरी जगह पे ले जाते हैं। और अगर वहाँ पे उन सीड्स को प्रॉपर अमाउंट में वाटर, एयर और वार्मथ मिलेगी तो वहाँ पे एक नया प्लांट उगता है।
उसके बाद जो नेक्स्ट तरीका है वो है डिस्पर्सल बाय वाटर, यानी कि सीड्स कैसे पानी की वजह से डिस्पर्स होते हैं, स्कैटर हो जाते हैं। हमने देखा है कि बहुत सारी जो वाटर बॉडीज़ है उनके इर्द गिर्द बहुत सारे प्लांट्स या ट्रीज़ जो है वो ग्रो करते हैं और जब उन ट्रीज़ या उन प्लांट्स में सीड्स गिरने लगते हैं तो वो उस पानी में चले जाते हैं और ये पानी उन सीड्स को बहा के अपने साथ ले जाता है और दूसरी जगहों पे उनको छोड़ देता है, जहाँ पे ये फिर सीड्स जो है वो फिर से उनमें से एक नया प्लांट उगने लगता है। यूजुअली हमने देखा है कि जो कोकोनट का जो कोकोनट अगर हमने देखा होगा उसके ऊपर वो फाइबर होता है, फाइबर जैसा, और वो फाइबर जो है वो पानी पे फ्लोट होता है, उसकी मदद से कोकोनट जो है वो पानी में फ्लोट होता है और फिर यही कोकोनट जो है वो पानी में फ्लोट होके दूसरी जगह पे चला जाता है। इसी तरीके से लोटस के जो सीड्स होते हैं वो भी स्पॉन्जी होते हैं और वो भी पानी में तैर के दूसरी जगह पे चले जाते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट तरीका है डिस्पर्सल का वो है by man, animals and birds, यानी कि कैसे इंसान, जानवर और परिंदे सीड्स की डिस्पर्शन में या सीड्स के डिस्पर्सल में मदद करते हैं। हमने देखा है कि कुछ प्लांट्स जो होते हैं उनके सीड्स थॉर्नी टाइप के होते हैं और जब हम उन प्लांट्स के आ, साथ आ, या उन प्लांट्स की तरफ जाते हैं तो उनके जो सीड्स होते हैं वो कपड़ों से चिपक जाते हैं या जो एनिमल्स वगैरह होते हैं उनके साथ भी वो चिपक जाते हैं और फिर चलते चलते वो दूर कहीं पे हमारे साथ ही गिर जाते हैं। यानी कि जब आ, कोई जानवर या वो आ, इंसान जो है जिसकी बॉडी पे ये चिपक गए होंगे वो जब चलता है तो आ, ऐसे सीड जो है वो दूसरी जगहों पे फिर गिर जाते हैं और फिर वहाँ पे उन जगहों पे नए प्लांट्स उन सीड्स में से उगने लगते हैं। एक और तरीका भी है जिससे सीड्स एनिमल्स और बर्ड्स के ज़रिए डिस्पर्स होते हैं और वो है जब एनिमल्स या बर्ड्स किसी जो ट्री है उसके फ्रूट्स को खाते हैं और फिर जब वो फ्रूट्स उनके जिस्म में डाइजेस्ट हो जाते हैं और फिर लास्ट पे वो एज ए वेस्ट मटेरियल उनकी बॉडी से बाहर निकलते हैं। <clears throat> तो कभी कभार क्या होता है कि उस वेस्ट मटेरियल में वो सीड्स भी मौजूद होते हैं और वो सीड्स में भी फिर नया प्लांट उगने लगता है। लास्ट वाला जो तरीका है वो है बाय एक्सप्लोजन, यानी कि कैसे एक्सप्लोजन से सीड्स जो है वो डिस्पर्स होते हैं। एक्सप्लोजन मतलब होता है फटना। हमने देखा है कि कुछ ट्रीज़ जो होते हैं जब उनका फ्रूट पूरा पक जाता है यानी कि राइप होता है तो उनका वो जो फ्रूट है वो फट जाता है और उस फ्रूट में से जो सीड्स है वो आ, निकलने लगते हैं और वो बाहर की तरफ स्कैटर होते हैं, ज़मीन पे गिर के स्कैटर होते हैं। कॉमनली ये देखा गया है कि जो पी प्लांट या बीन्स प्लांट है उनमें ऐसा जो है वो डिस्पर्सल बाय एक्सप्लोजन होता है, यानी कि सीड्स जो है वो एक्सप्लोजन की मदद से स्कैटर हो जाते हैं, फैल जाते हैं। तो आज के वीडियो लेक्चर में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर तक आप पेज नंबर सिक्स और पेज नंबर सेवन की अच्छे से रीडिंग करेंगे और आप बार बार वीडियोस को समझने के लिए देखेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।